गुरू को, वह गुर्गुरु जी का खालिसा वह गुरु जी की फते ज़ुरु रौप गुरु दिप्रमपेरी गुरुषवारी सासंग जियो बाबर ने जिदो हिंदोस्तान ते हमला कीता है ते रस्ते विच आउंदियां होया एमनाबाद ते भी हमला कीता एमनाबाद ते हमला कीता और सारे उत्थों दे जिड़े लोक बावर दे बरोद दे विच खड़े होय सी ओना नूँ जित के ओना नूँ बंदी बना लेया और जेडा कोई प्राणी नजर आऊंदासी ओससे नूँ पकड़के बिगारी बना लेया जान दासी ओससनूँ अपना समान अपना कम ओस तो तक्के नाल जबर दस्ती करवाया जान दा सी ओसनूँ जेल दे विच शेट दिता जान दा सी इस तरह ही ओदों एमनाबाद दे विच पाई लालो दे कोड सहभ शिर्गुरू नानक देव जी वी बिराज मान सन और एमनाबाद दे अंगलिया दे विच जिदों ए लोका नू पकड़या जा रहा सी ते और दों सहभ शिर्गुरू नानक देव जी ते मरदाना जी भी बाबर दे फाजियां दे हाथ था गए और उनना ने पकड़के गुरुनानक देव जी नूं ते मर्दाने नूं भी वगारी बना लिया और अपना समान जेडा सी पंडा समान दियां परियां हो यां सहब शिरी गुरुनानक देव जी दे सर दे उते रखा देती यां गुर्णानक देवजी दे मर्दाने दे सरते भी रखा देती यां इस तरह जिदो गुर्णानक देवजी दे सरते पंडा रखाईयां ते फोजी बावर दे जड़े सी ओ तक्के नाल लोका नूं काम करवा रहे सी और अपना समान एद्रों ओदर अग्ये पचाउन वास्ते उन तो कम ले रहे से सही शेवजी गुर्णानक देवजी दे सरते जो पंडा रखाईयां सी ना और ना फोजीयां ने बावर दे फोजीयां ने ये देखिया कि ये पंडा जिड़ियां है गिट गिट उचियां और दे सरतो जा रही है और सहीवजी गुर्णानक देवजी राम म विच कैद कर देता और जथे कैदियां नूं सारे कैदियां नूं चक्की पिस्वाई जा रही सी ओथे ही गुरुनानक देव जी नूं भी लिजा के बठा देता और चक्की पीस्टन लई लगा देता हुँ सहभ शिव गुरुनानक देव जी महराज जी ने सत नाम वह गुरु सत नाम सत करतार तणन रेंकार दा जदों और चारण की थे ओदून और चक्की पिजडियां से पने आप चलन लगे इसे तरह दे नाल जदो अस्चर्ज को तक देखिया बाबरत आफाजीयां ने ताँ उननों हैरानी हुई कि एक ही है पहला इस दे सिरते पांड़े जड़ी सी वो बहु गे ठुची जा रहे सी और होने जड़ी है चक्किया जड़ी है वो अपने आप चल रही है ताँ बाबर दे फौजीया ने जाके बाबर नों संदेशा देता कि एक कोई ऐसा फकीर है जड़ा जिस दे सिर दे उतों समान दे पांड़े जड़ी सी वो गे ठुची चल दी सी और हूनो चकियां दे विच चा के जेल दे विच चा के चकियां दे विच बठाया गया तो चकियां भी अपने आप चलन लग पैंगाई जिदो एक अल बाबर ने सुनी ते बाबर ने क्या के पढ़े ओ लोकों के ते सहव शिरी गुरु नानक देव जी नूं ता तुसी पकड़नी लेंदा क्योंकि बावर जैडा सी पहला कि तो सहभ शरी गुरुनानक देव जी नों काबल देविच मिल चुके सी अपने गुरु देडाना ते एव समेख भावर ने सहभ शरी गुरुनानक देव जी नों बेंती किती सचससा किरपा करो किर्पा करो कि मैं हिंद्व स्तान नों जट नहीं सका हूर मैं हिंद्व स्तान दिव तेराज करा तो सहविश्य गुरुनाणके ज़ी साफ्वचन कह देता तो इस तरह जदसु समझ आई और बाबर ने नत मस्तग होके मत्था टेक या सेवश्यरी गुरु नानक देवजी नो और माफि मंगी सचे पाश या انہи ने तो हनून नजाय जी पकड़ लया करबा करो बक्षल हो सचे पाश्या करबा करो और पेटा दे वेच जो वस्त लया के रखी सी ओवस्त सही श्युल्यु कुरुनानक देव जी नूँ चिर्णनी रखे देत lazım ता सहिभ श्री गुरु नानक देव जी ने किरपा करके ओ सुनू फिर जो मतलब बावर ने ए बेंती कीती के सच्चे पाशा किरपा करो किरपा करो मेरे से एल कारा तो मेरे सेवादारा तो जुगलती हो या सानू बक्षिलो और सानु किर्पा करो के सानु हिंदोस्तान दा राज परापत हो जावे ता सहिभ शीरी गुरु नानक देव जी ने जित्थे उसनु राज दी बक्षिश दित्थी सत मुठियां जो वस्त पेटा वास्ते लेंदी हो इसी कहिं देने के ओ ओ पोस्त दा नशा छी पोस्त सी ते उससे दियां सत मुठियां पारके सहिभ शीरी गुरु नानक देव जी ने बावर दी चोड़ी वे चपा देती जा अर बावर नो ए बक्षिश कर देती के तेनो सत पीडियां दा राज बक्षिया उस दे नाल ही बावर तो सहिभ शीरी गुरु नानक देव जी ने जेड़े भी कैदी उते चकियां पीस रहे सी जा जो भी कम हो ना तो तक के नाल जवर दस्ती करवाया जा रहा सी एमनाबाद दी जेल दे विच ओ सारे दे सारे कैदी सहिभ शीरी गुरु नानक देव जी ने बावर नो कहके छड़वा देते और बावर नो जिदो ए सत पीड़ियां दा राज बख्षया ना तो मरदाना कैन लगया सचे पाज़शा हुन सारा ये ना नो बख्ष देना के तहां सहिभ शीरी गुरु नानक देव जी ने क्या मरदानिया कोई गल नहीं है जिदो सी वापस लेना होया ना आसी सिर्फ अपने सत सिर्फ दे के ए ना तो ए राज जेड़ा है वापस ले लवांगे तो एस तरह देनार सहभ शीरी गुरु नानक देव जी ने एमनाबाद देविच बावर दे ऐलकारा ने बावर दे फोजीया ने जो जबर दस्ती तके नार लोकानों केटी बनाया हुआ सी जो हारे होए सान उना नो बंदक बना ले ले उना तो बगार लई जा रहे सी उना स आरेया नू छड़वा दिता और इस तरह देनार बावर जिड़ा है नत मस्तक होके सहभ श्रीगुरू नानक देव जीदा शुकराना करता होया अग्गे वलनू वद गया और अग्गे हिंदोस्तान दे उते हमरे करता होया हिंदोस्तान दी राजता ने दिल्ली तक कर भी शेश दूरा ही सब कुछ होया फिर समां बनेयां त debating ऋबंदा जड़ा राज सी सहभ शिर गुरु नानक डेव जीरी दी दसमीं जोट जड़ीं सी सहभ शिर्गुरू गोबश सिंग जी महराज ओसे इनार राज फिर जड़ा तो पूटे प스파़ेधियानों बावर्दि कयतों मक्त कर्वाया और संसार देविच सह्षी कुरुण अनक देव जी ने अपने नाम दा डंहका बजवाया एजना हमेशा सतनाँ सत्त कर्तार नरेंकार हमेशा ही चलदा रहा है और अग्य जाके जड़ा एही वही वहिगू वहीगू वह गूँ वहीगू नाम होया और जिस दे सदका एसारे संसार दे लोक जिसनू सिम्राण कर दे है ओ सुखी हो जादे है ओ अपने जीवन दे वेच खुशियां परापत कर दे है, सुख परापत कर दे है, अपने बंदना तो मुक्त होगे। जीवन देविच सुख बक्षदा है, खोशियां बक्षदा है, रू नू अजाद करवा दे है। पेट कीती सी, ओ एक नशा सी, और नशा पोस्त नहीं बलके पांग सी, और पांगदियां ही सात मुठियां, सैव श्री गुरुदानक देव जी ने बाबन नू बक्ष देती है। झाल